Hello viewers, Zaika India का यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं अंडे, चावल और सब्जियों का एक यूनिक कॉम्बिनेशन। आज हम बनाएंगे Egg rice, जिसे आप egg pulao भी कह सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। डेली और वीकेंड स्पेशल रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। Egg rice बनाने के लिए हमने एक पैन में दो टेबलस्पून तेल लिया है। इसमें हम ऐड कर देंगे एक टेबलस्पून घी। देखिए, आप यहाँ पर घी ना ऐड करना चाहे तो तीन टेबलस्पून तेल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तेल गरम होने के बाद हम इसमें कुछ खड़े मसाले ऐड करेंगे, जैसे कि एक तेज़पत्ता, हाफ टी स्पून जीरा, एक दालचीनी, पाँच लौंग, पाँच काली मिर्च और एक बादियान का फूल। खड़े मसालों को कुछ सेकंड्स तक तेल में सोटे करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक टीस्पून कद्दूकस किया हुआ अदरक और स्लाइसिस में कटी हुई लहसुन की कलियाँ। तो हमने पांच लहसुन की कलियों को इस तरह से स्लाइसिस में कट कर लिया है। अदरक और लहसुन को तेल में तब तक फ्राई करेंगे जब तक इसका कलर थोड़ा चेंज ना हो जाए। तो इस तरह लहसुन का कलर चेंज होने तक हमने इसे तेल में फ्राई कर लिया। अब हम इसमें कुछ वेजिस ऐड करेंगे। तो हमने चार छोटी हरी मिर्च को सेंटर में से कट कर लिया है। अगर आपको ज़्यादा स्पाइसी पसंद है तो आप हरी मिर्च की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। एक चौथाई कप बारीक कटी हुई शिमला मिर्च ली है और एक चौथाई कप हमने बीन्स लिए हैं। साथ ही में एक कप हमने पत्ता गोभी ली है और ली है आधा कप बारीक कटी हुई गाजर। और मीडियम फ्लेम पर इन वेजिस को थोड़ा क्रंची होने तक तेल में फ्राई करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि दो मिनट तक मीडियम फ्लेम पर फ्राई करने के बाद वेजिस थोड़े क्रंची होने लगे हैं। इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देंगे एक चौथाई टीस्पून काली मिर्च पाउडर। साथ ही में ऐड करेंगे एक टीस्पून गरम मसाला और ऐड करेंगे हाफ टी स्पून नमक। मिक्स कर लेंगे और मीडियम फ्लेम पर इसे एक मिनट के लिए और पकाएंगे। और अब हम इसमें पुलाव के लिए पानी ऐड करेंगे। तो हमने यहाँ पर डेढ़ कप चावल लिए हैं, इसलिए हम तीन कप पानी ऐड कर रहे हैं। यानी कि जितने चावल है उसकी डबल क्वांटिटी में हमने यहाँ पर पानी ऐड किया है। अब इस पानी में हाई फ्लेम पर एक उबाल आने देंगे। एक उबाल आने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे एक टीस्पून नमक। तो हमने पहले जो नमक ऐड किया वो सब्जियों के लिए था और अब जो नमक ऐड कर रहे हैं वो चावल के लिए है।
साथ ही में ऐड कर देंगे बासमती चावल। तो हमने डेढ़ कप बासमती चावल को पानी से अच्छी तरह धोकर पंद्रह मिनट के लिए भिगो दिया था। इसे एक बार चला लेंगे और इसे हाई फ्लेम पर तब तक पकाएंगे जब तक इसका पानी थोड़ा सूखने ना लगे। तो देखिए इसे हाई फ्लेम पर पकते हुए दस मिनट हो चुकी है। आप देख सकते हैं कि चावलों का पानी सूखने लगा है। और इस स्टेज पर हम इसमें ऐड करेंगे हरी प्याज। तो हमने एक चौथाई कप जितनी हरी प्याज ली है और इसका सिर्फ पत्ते वाला हिस्सा लिया है। साथ ही में ऐड कर देंगे दो टेबलस्पून बारीक कटा हुआ हरा धनिया। देखिए आप यहाँ पर थोड़ा सा पुदीना भी ऐड कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद हमने इसका एक लेयर बना दिया है। अब हम इसमें अंडे ऐड करेंगे। तो इस एक पुलाव को बनाने के लिए हमने चार अंडों का इस्तेमाल किया है। तो एक एक करके इसमें अंडे इस तरह ऐड करेंगे कि इसकी ऊपर की लेयर अंडों से अच्छे से कवर हो जाए। तो आप देख सकते हैं कि इस एक पुलाव के लिए हमने चार अंडों का इस्तेमाल किया है। और इन अंडों की जर्दी पर हम थोड़ा सा नमक स्प्रिंकल कर देंगे और इसे कवर करके लो फ्लेम पर दम करेंगे। तो हमने इसे कवर करके 20 मिनट के लिए दम कर लिया। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे। ये देखिए कितनी बढ़िया एक पुलाव बनकर तैयार हुई है। लेकिन अभी हम इसे सर्व नहीं करेंगे। इसे कवर करके पाँच मिनट के लिए ऐसे ही रहने देंगे और फिर सर्व करेंगे। तो खाने के लिए तैयार है एक पुलाव या फिर Egg rice. वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि ऐसी ही आसान और यूनिक रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।